Hello everyone, welcome to our YouTube platform. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, good morning everyone. So guys, आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है आपका UNESCO के 4 पिलर ऑफ एजुकेशन। लगातार एग्जाम में ये पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन आपसे इस तरह के। तो आज हम डिस्कस करेंगे UNESCO's 4 पिलर ऑफ एजुकेशन, जो बेसिकली Delors Commission के द्वारा हमारे दिए गए थे। चलिए, तो आज का जो, अ, सेशन है वो शॉर्ट सेशन ही होने वाला है, 4 से 5 मिनट का ही सेशन है, लेकिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। किसी भी टीचिंग एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, Delors Commission की रिकमेंडेशन आपसे पूछी ही जाती है। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले मेरे आपसे दो सवाल हैं। पहला सवाल यह है कि UNESCO की फुल फॉर्म क्या है, दूसरा सवाल है कि जो Delors Commission है ये कब आया था। ये दो सवाल हैं, आ, आप मुझे कमेंट करके बताओ कि ये UNESCO की फुल फॉर्म और Delors Commission है जो कब आया था। उसके बाद में हम स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले तो आपको बताऊं कि ये जो 4 पिलर ऑफ एजुकेशन है, ये कौन-कौन से 4 पिलर ऑफ एजुकेशन होते हैं, ठीक है। तो एक तो है आपका लर्निंग टू नो पहला, दूसरा है आपका लर्निंग टू डू, तीसरा है आपका लर्निंग टू लिव टुगेदर और चौथा है आपका लर्निंग टू बी। तो ये चार आपके क्या हैं, पिलर्स ऑफ एजुकेशन है, है ना। चलिए जी, अब हम बात करते हैं कि ये 4 पिलर ऑफ एजुकेशन है ये किसके द्वारा सुझाए गए थे। तो ये जो सुझाए गए थे वो Delors Commission के द्वारा सुझाए गए थे, जो कि एक international commission on education for the twenty first century advocates. इस कमीशन का जो नाम है वो है आपका Delors Commission. डेलोर्स रिपोर्ट के द्वारा ये आपके चार पिलर, 4 पिलर ऑफ एजुकेशन है जो कि आपके सुझाए गए हैं। बेसिकली ये जो Delors Commission है ये आया कब था, ये 1996 में इसकी रिपोर्ट आती है। तो पहला सवाल तो आपका यही बनता है, ये ऑलरेडी आपके एग्जाम में पूछा भी गया है कि Delors Commission आया कब था। तो Delors Commission है जो 1996 में आपका आता है, ठीक है। अब देखो, तो ये जो Delors Commission है ये दो स्तंभ यानी दो, अ, मेन पिलर है जिन पे ये आपका टिका हुआ है। पहला तो है आपका एक learning throughout life and 4 pillar of learning, ये दो इसके क्या है, आधार स्तंभ है। अब ये जो 4 पिलर हैं उनको आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्लियर एवरीवन। चलो जी, तो 4 पिलर हैं, 4 पिलर ऑफ एजुकेशन है जो हम पढ़ेंगे, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। स्टार्ट करते हैं 4 पिलर ऑफ एजुकेशन को। 4 पिलर ऑफ एजुकेशन 1996 में आपके आते हैं।
इसमें से पहला पिलर जो है वो है आपका लर्निंग टू नो, यानी कि सीखने के लिए पढ़ना है, मतलब जानने के लिए पढ़ना है। पढ़ना क्यों है? जानने के लिए पढ़ना है आपको, ठीक है, जानने के लिए पढ़ना है, लर्निंग टू नो, जानने के लिए पढ़ना है। सबसे पहली चीज तो ये होनी चाहिए ना, जैसे हम पढ़ते हैं हम लोग, तो हम क्यों पढ़ते हैं? चीजों को जानने के लिए पढ़ते हैं, ठीक है। तो जो भी पढ़े हम, जो भी हमें पढ़ने की अपॉर्चुनिटी मिले, जब भी आप पढ़ो तो इतना गहराई से पढ़ो उस चीज को कि आपको जो भी पढ़ेंगे वो पूरी लाइफ आपको काम आना चाहिए। मतलब फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा तो उतनी डेप्थ में पढ़ो कि आपको पूरी लाइफ वो काम आई चीजें, है ना, आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में वो चीजें काम आनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी, है ना, आप आपने जीडीपी का कॉन्सेप्ट पढ़ लिया, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का, लेकिन आपको प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं पता कि जीडीपी क्या होता है, तो उसके पढ़ने का कोई मतलब नहीं। आपने शिक्षा ले तो ली, आपने जैसे फॉर एग्जाम्पल एमए किया और आपने बीएड किया, अब आपको पढ़ाना ही नहीं आता और आपने बीएड कर ली, तो उस चीज का मतलब क्या है? तो पढ़ना क्यों है? जानने के लिए पढ़ना है। तो लर्निंग टू नो, इसका मतलब ये है by combining a sufficient broad general knowledge with the opportunity to work in depth on a small number of subjects. This also means just learning to learn, ठीक है, so as to benefit from the opportunities education provide throughout the life, ठीक है। तो विषयों को हमें क्या करना है? गहराई से पढ़ना है, पहला। दूसरा क्या है? लर्निंग टू डू, ठीक है। इसका मतलब ये है कि सीखने का मतलब ये नहीं है कि आपको सिर्फ ऑक्यूपेशनल स्किल्स आए, ठीक है। तो न केवल एक व्यवसायिक कौशल हासिल करने के लिए सीखना है, बल्कि अधिक व्यापक रूप से कई परिस्थितियों से निपटने के लिए आपको सीखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ऐसा नहीं है कि आपकी सिर्फ जॉब लग जाए, भाई इसके लिए मत सीखो, इसके लिए सीखो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपकी सोसाइटी को आपको नीड है, तो वो चीज, जैसे कोविड था आपका, तो उस टाइम पे आपकी मतलब जो बोलते हैं ना कम्युनिटी सर्विसेज की बहुत जरूरत थी, तो आपकी नॉलेज ऐसी होनी चाहिए कि किसी भी परिस्थिति में जो भी आपने सीखा है उसको आप इंप्लीमेंट कर पाओ। लर्निंग टू डू, यानी कम उस चीज को इंप्लीमेंट करने के लिए आपको सीखना है। ये है आपका UNESCO का दूसरा पिलर, है ना, कि आपकी जो लर्निंग है, आपने जो सीखा है वो आपके various social and work experiences में क्या आ सके, काम आ सके, ठीक है। आप बिल्कुल यंग पीपल हैं, है ना, तो आपकी जो नॉलेज है वो सोसाइटी के बहुत ज्यादा काम आ सकती है। तो इस तरह से सीखिए कि आपकी जो नॉलेज है वो सोसाइटी के काम आ सके। तीसरा पिलर की हम बात करें, लर्निंग टू लिव टुगेदर। देखो पढ़ तो सब रहे हैं, लेकिन पढ़ना ऐसे है कि सबको साथ लेके चले और सबके साथ में रह सके। मतलब कि आपके अंदर डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं वो डेवलप होनी चाहिए। डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं वो आपके अंदर में आनी चाहिए, लोकतांत्रिक वैल्यू आपके अंदर में आनी चाहिए, सहभागिता वाली वैल्यू आपके अंदर आनी चाहिए कि एक साथ, है ना, कोऑपरेशन के साथ हम रह सकें सब लोग, ठीक है। तो by developing and understanding of other people and appreciation of interdependence, मतलब कि हमें दूसरे के विचारों को भी क्या देना, सम्मान देना। जैसे आप ही सब देखते होंगे बहुत सारे लोग लाइव कमेंट में ही लड़ते रहते हैं, है ना, आपने देखा होगा, एक ने कुछ बोला तो वो उसको कुछ ना कुछ कमेंट करके, है ना, ऐसे डिमीन करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। हो सकता है कि उसका व्यू पॉइंट अलग हो, मेरा व्यू पॉइंट अलग हो, आपका व्यू पॉइंट अलग हो, तो सबके विचारों का क्या करना है, सम्मान करना है। ये मतलब है लर्निंग टू लिव टुगेदर, ये हमें बोलता है UNESCO का तीसरा पिलर। उसके बाद में हम बात करें लर्निंग टू बी, चौथा पिलर है लर्निंग टू बी, यानी कि हमें जो सीखा है ना वो हमारे व्यक्तित्व में आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिखा रहा हूं हायर एजुकेशन, मूल्य शिक्षा, हायर एजुकेशन पढ़ा दिया मैंने, एनवायरनमेंट पढ़ा दिया, वो आपकी पर्सनैलिटी में झलकना चाहिए। अगर आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आपकी पर्सनैलिटी में दिखना चाहिए कि आप प्रोफेसर बनना चाह रहे हैं। जैसे अक्सर ऐसा बोलते हैं लोग कि जैसे यूपीएससी की आप तैयारी कर रहे हो और आप आईएएस बनना चाहते हो, तो आपकी पर्सनैलिटी में वो दिखना चाहिए कि आप आईएएस ऑफिसर बनने लायक हो या नहीं हो, आप प्रोफेसर बनने लायक हो नहीं हो या नहीं हो। तो learning to be so as to better develop one's personality and to able to act with ever generated autonomy, judgment and personal responsibility, है ना। तो ये आपका होना चाहिए। क्लियर एवरीवन? तो इस संबंध में शिक्षा को किसी भी व्यक्ति की क्षमता की किसी भी पहलू की अवहेलना नहीं करनी चाहिए। स्मृति, तर्क, सौंदर्य, बोध, शारीरिक क्षमता और संचार कौशल, यानी कि हमें जैसे एक इंसान है उसमें हो सकता है कि बहुत सारी पोटेंशियल हो, तो उससे हमें हार्नेस करने की कोशिश करनी चाहिए, मतलब उनकी क्षमताओं को हमें विकसित करने की है वो कोशिश करनी चाहिए। तो ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पर हमें ध्यान देना है। तो ये है लर्निंग टू बी। तो गाइज ये हैं आपके चार UNESCO के पिलर्स जो मैंने आपको बताए हैं। देखो दो तीन चीजें हैं जो आपको याद रखनी। पहली चीज तो कि ये फोर पिलर किसने दिए, UNESCO ने दिए, ठीक है। कौन सा कमीशन था, Delors Commission. कब आया था, डिलोर्स रिपोर्ट आई थी जिसके तहत ही आपका दिया गया था, 1996 में आपका आता है। कितने पिलर हैं, फोर पिलर है। चारों के आपको नाम पता होना चाहिए और उनकी डेफिनेशन भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। चारों के नाम पता हो प्लस उनकी डेफिनेशन भी आपको पता होनी चाहिए, तो इतना नॉलेज आपको होना चाहिए। Clear everyone? तो ये हैं आपके फोर पिलर ऑफ एजुकेशन जो कि UNESCO के द्वारा दिए गए थे और Delors रिपोर्ट है उसमें आपके फोर पिलर ऑफ एजुकेशन है जो आए हैं। सो गाइज uh, ये था आज का सेशन। ये हमारी क्लासेस का टाइम टेबल है। आठ से लेके ग्यारह बजे तक आपकी क्लासेस होती हैं और हिस्ट्री की क्लास अपनी सात बजे होती है शाम को, तो इसको याद रखना है आप सब लोगों को। प्लस JRFAdda ऐप है, अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो इस ऐप को आप डाउनलोड कीजिए गाइस। ये आपके लिए one stop solution for the NET JRF preparation. यहाँ पे आपको quizzes, test series, live lecture, PDF note सब आपको JRFAdda ऐप पे मिल जाएगा। ये हमारी सपोर्ट टीम के नंबर है जहाँ से आप उनको कॉल कर सकते हो। टेस्ट सीरीज अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। paper 1 प्लस पेपर 2 दोनों की टेस्ट सीरीज आपके लिए आ चुकी है और बहुत ही अच्छे डिस्काउंट पे, यानी 80% डिस्काउंट के साथ आपको टेस्ट सीरीज है जो मिल रही है। करना कुछ नहीं है, जे ए थर्टी आपको कोड है वो लगा देना है अगर आप डिस्काउंट लेना चाहते हैं तो। जे ए थर्टी कोड लगाते ही आपको 30% डिस्काउंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा यहाँ से, है ना। तो इसको आप लगा लेना, ये हमारी सपोर्ट टीम के नंबर है। So guys thank you so much once again, है ना। आप सभी को आ, देखो जाते जाते एक बार आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, अगर सेशन पसंद आए लाइक शेयर करना, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो सेशन के बाद आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता देना कि सर ये हमारा इशू है, है ना। बाकी चीजें हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। आज के लिए इतना ही है, थैंक यू सो मच, है ना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care, bye, keep smiling and keep learning.